कोहनी और घुटनों का कालापन लगभग हर इंसान को होता है। त्वचा संबंधी समस्या काफ़ी आम है। इसके साथ ही अंडर आर्म्स का कालापन भी लोगों की परेशानी का सबब बनता है। कोहनी, घुटना और अंडर आर्म्स के कालेपन को दूर करने के लिए कई घरेलू उपचार काफ़ी फायदेमंद साबित होते हैं। कालेपन को दूर करने के लिए संतरे का छिलका भी काफ़ी मददगार साबित हो सकता है। इसके लिए संतरे के छिलके को धूप में सुखाकर इसका पाउडर तैयार कर लें। इस पाउडर में थोड़ा गुलाब जल और थोड़ा दूध मिलाकर गाढ़ा पेस्ट बना लें। इस पेस्ट को अपने कालेपन वाली जगह पर रगड़ें और बाद में इस पानी से धो लें। इससे घुटने और कोहनी के कालेपन से निजात मिलेगी। घुटने और कोहनी का कालापन दूर करने के लिए आलू भी काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकता है। इसके लिए आलू का एक टुकड़ा लें और उसे अपनी कोहनी पर या घुटनों पर पाँच मिनट तक रगड़िए। इसके बाद इसे गर्म पानी से धो लें। दिन में दो बार इस प्रक्रिया को करने से असर ज़रूर दिखेगा। एलोवेरा में एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण होते हैं। दूध और एलोवेरा का मिश्रण बनाकर त्वचा पर लगाएं, रात भर छोड़ दें, सुबह धो लें। ये त्वचा को प्राकृतिक रूप से सुधार देगा। खीरे को स्लाइस में काट लें और 15 मिनट तक कोहनी और घुटने पर रगड़ें। फिर पाँच मिनट के लिए छोड़ दें, ठंडे पानी से धो लें। रोज़ करें तो कोहनी का कालापन दूर किया जा सकता है। शहद त्वचा के लिए प्राकृतिक मॉइस्चराइजर की तरह कार्य करता है। दो चम्मच शहद में आधा चम्मच नींबू का रस और एक चम्मच बेकिंग सोडा मिलाएं। मृत त्वचा पर इसे लगाएं। 20 से 30 मिनट बाद इसे ठंडे पानी से धो लें।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.